Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 की EVs अरिहंत workbook का chapter2 ear to ear. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Ear to ear, select the best option. Best option select करना है। Which of the following animals has tiny holes on both sides of the head to hear. अब देखिए किसका होता है जो एनिमल्स होते हैं, कौन सा एनिमल ऐसा है जिसके कि बोथ साइड में टीनी होल्स होते हैं, ठीक है, जिससे कि वो सुन सकते हैं। तो जैसे कि है जिराफ, टाइगर, डंकी, क्रो। तो क्या हो जाएगा इसमें, हो जाएगा आपका क्रो। तो क्रो में टिक लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद है the dash has ears like fans. अब देखिए कौन सा ऐसा है एनिमल जिसके कि, अ, जो ईयर्स होते हैं वो फैन के तरह होते हैं, ठीक है। तो एलिफेंट, वेल, मंकी, हैन। तो क्या हो जाएगा एलिफेंट। आप एलिफेंट का देखे होंगे कि उसका बहुत ही बड़ा बड़ा सा ईयर होता है, जैसे कि लगता है कि फैन की तरह, ठीक है। द डंकी हैज़ ईयर्स, जो डंकी के ईयर होते हैं, which can not be seen on the top of its head, on the sides of its head, both A and C. तो क्या हो जाएगा, on the sides of its head, जो हेड होते हैं उसके साइड्स में होते हैं, तो इसमें टिक लगाएंगे। The patterns by which animals may be recognised are due to, ठीक है, colour of their skin, hair और their skin. इसके बाद है feel of their skin, both A and C. तो क्या होगा, जो पैटर्न्स होते हैं विच, uh, एनिमल्स, ये क्या है, the patterns by which animals may be recognised are due to, जो एनिमल्स जो होते हैं वो कैसे पैटर्न्स को पहचानते हैं, ठीक है। तो देखिए हेयर और देयर स्किन, इसमें ये वाला हो जाएगा, इसमें टिक लगाएंगे। इसके बाद है now where do we see dinosaurs. तो हम लोग क्या अभी जो है ना, अ, डायनासोर्स को देख सकते हैं, ठीक है। तो क्या है, only in forests, only in the zoo, none of these, in films and pictures. तो हम लोग क्या है अभी के समय में डायनासोर्स को कहाँ देख सकते हैं, तो सिर्फ फिल्म में, फिल्म में या पिक्चर्स में, तो इसमें टिक लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद है write T for true and F for false statements. तो इसमें ट्रू के लिए टी का यूज़ करना है, फॉल्स के लिए एफ का यूज़ करना है। Our national animal is peacock, तो क्या ये सही है, हमारा नेशनल एनिमल पीकॉक है, तो क्या है ये, फॉल्स, ठीक है, फॉल्स होगा तो इसके लिए हम एफ का यूज़ करेंगे। तो नेशनल एनिमल हमारा क्या है, पीकॉक क्या है, हमारा नेशनल बर्ड है।
और नेशनल एनिमल कौन है? टाइगर। ठीक है। A fish has ears but we can not see it. तो देखिए फिश के पास ईयर होते हैं लेकिन वो उसे देख नहीं सकते, तो क्या ये ट्रू है या फॉल्स? तो ये है ट्रू, इसलिए टी का यूज़ करेंगे। Buffaloes and cows have hair on their bodies, तो क्या ये सही है? बुफेलोज एंड काउज के क्या होते हैं? उनके बॉडीज़ पे हेयर होते हैं, तो ट्रू, टी लिखेंगे। Sheep do not have hair on their bodies, तो क्या होगा? फॉल्स होगा। क्या शिप के बॉडीज़ में हेयर नहीं होते? तो क्या हो जाएगा? ये फॉल्स होगा, तो एफ लिखेंगे। स्क्वायरल लेज एग्स, जो स्क्वायरल होते हैं तो क्या वो एग्स देते हैं? तो नहीं, क्या होगा? फॉल्स, तो एफ लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद है फिल इन द ब्लैंक्स, भरना है इसे। Usually we cannot see the holes used for hearing by a bird because they are covered by feathers. ठीक है, हम लोग जो है बर्ड्स के ईयर्स नहीं देख सकते क्योंकि वो कवर्ड होते हैं, तो किससे होते हैं? फेदर्स से कवर की हुए रहते हैं। ठीक है, इसलिए नहीं देख सकते। If an animal does not have outer hair it will not have any patterns on its skin. ठीक है, तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि अगर एनिमल के आउटर हेयर नहीं होंगे तो उसमें उसके स्किन पे कोई भी पैटर्न्स नहीं हो पाएंगे। ठीक है, Crocodiles and lizards hear by tiny holes on the sides of their heads. जो क्रोकोडाइल होते हैं और लिजार्ड होते हैं तो इनके क्या होता है, साइड्स में, हेड के साइड में टीनी होल्स होते हैं। All animals that give birth to their young ones have visible ears. ठीक है, उसके बाद देखिए फिर क्या है, all animals that give birth to their young one have visible ears. Animals not having visible ears can be recognized by having no hair on their body. अब इसमें देखिए match the type of pattern in column A with the animal in column B by drawing arrows. अब इसमें column A and column B को ड्राइंग एरो से बताना है। ठीक है, black stripes on white skin, तो क्या हो जाएगा, जेबरा। जो ब्लैक स्ट्राइप होता है और वाइट स्किन पे किसका होता है, जेबरा का। Black stripes on yellow brown skin, तो किसका होता है, टाइगर का। टाइगर में एरो लगाएंगे। Black black spots on yellow brown skin किसका होता है, लियोपार्ड का। इसमें एरो लगाएंगे। White spots on yellow brown skin किसका होता है, डियर का।
बस इसमें इसी तरह से एरो लगाना है आपको। उसके बाद है let us observe the pictures given below. अब देखिए नीचे जो पिक्चर दिया गया है उसे आपको देखना है, ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तो ये सब क्या है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं इसमें ये सब क्या है, तो ये आपका पहचान सकते हैं। तो रैबिट है, ठीक है, पैरोट है, फ्रॉग है, और ये क्या है, ठीक है, ये क्या है और ये क्या है। तो आप इसे पहचानिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये क्या है, ठीक है। तो आप यहाँ पर ही आप जान सकते हैं कि ये क्या है, ठीक है। ये है डियर और ये है क्रोकोडाइल। तो ये मैंने पहले से ही फिल कर दिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि name the picture and tell which have visible ears by ticking, ठीक है। तो रैबिट, रैबिट का होता है यस, इसमें लिखेंगे पैरोट नो, फ्रॉग नो, इसके बाद डियर यस, क्रोकोडाइल नो। तो इसमें देखिए, इसमें कहा जा रहा है name the picture and tell which have visible ears by ticking yes और नो। किसके विजिबल ईयर हैं, यानी कि जो ईयर दिखते हैं, ठीक है। तो रैबिट के हैं यस लिखेंगे, पैरोट के नहीं हैं तो नो लिखेंगे, ठीक है, उसके भी ईयर नहीं दिखते। अब फ्रॉग के नहीं दिखते नो लिखेंगे, डियर के दिखते हैं यस, क्रोकोडाइल के नहीं तो नो, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद है very short answer type questions, ठीक है। तो ये बहुत ही शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, आंसर इन वन वर्ड और वन सेंटेंस। अब इसमें आपको आंसर देना है वन वर्ड में या वन सेंटेंस में। Name two animals which give birth to babies. अब आपको टू एनिमल्स का नाम बताना है जो कि अपने बेबी को जन्म देते हैं। तो क्या हो जाएगा, dog and cow. Name any two animals which have ears on the sides of their head. अब आपको बताना है टू एनिमल्स का नाम बताना है जिसके कि हेड के साइड में ईयर होते हैं, ठीक है। तो टाइगर और जिराफ, ठीक है। उसके बाद है कि how does a snake hear, जो एक स्नैक होता है वो कैसे सुनता है, ठीक है। तो snake hear by the vibrations on the ground. तो ये कैसे सुनता है, ये वाइब्रेशन के थ्रू सुनता है। जो ग्राउंड में वाइब्रेशन होता है इससे उसको कोई भी चीज़ का पता लगता है, सुनाई देता है। Why do animals have different patterns on their bodies. जो एनिमल्स होते हैं वो अपने बॉडीज़ पे डिफरेंट पैटर्न्स क्यों बनाते हैं, क्यों होते हैं उनके। तो these prevent animals from being spot spotted by predators easily.
तो देखिए इसमें क्या होता है, जो बॉडीज़ में जो पैटर्न्स बने होते हैं वो इसलिए होते हैं जो वो पैटर्न्स उन्हें जो शिकारी होता है जो उन्हें मारने के लिए आता है उससे उसे बचाता है, ठीक है, रोकता है, इसलिए बना हुआ होता है। इसके बाद है answer the following questions based on the picture given below. अब यहाँ पे देखिए जो पिक्चर दिया गया है उसमें आपको आंसर देना है नीचे में, ठीक है। Which big animal is seen in the picture. तो देखिए इस पिक्चर में आप कौन से एनिमल को देख सकते हैं, बिग एनिमल को, ठीक है। तो क्या है, डॉग, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे डॉग। तो what are the small animals doing, जो एक स्मॉल एनिमल है वो क्या कर रहा है, तो आप देख सकते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो मिल्क पी रहा है, ठीक है। तो लिखेंगे हम यहाँ पे कि ड्रिंकिंग हर मिल्क, तो वो मिल्क पी रहा है। इसके बाद है short answer type questions, answer in thirty to forty words, thirty से फोर्टी वर्ड्स में आपको आंसर देना है। What is the reason that animals can be recognised by their skin, ठीक है। तो what is the reason that animals can be recognised by their skin, तो क्या रीज़न है, ठीक है, एनिमल्स का क्या रीज़न है जो कि, जो वो पहचाने जाते हैं जो स्किन से, ठीक है। जैसे कि animals recognition by skin occurs by the smell generated by the, uh, the sweat glands prevent in the skin of animals. जो एक स्वीट ग्लैंड होता है उससे वो पहचाने जाते हैं, ठीक है, स्मेल जनरेट होता है, तो ये सब होता है जो रीज़न जो एनिमल पहचाने जाते हैं इससे, ठीक है। उसके बाद देखिए how do birds hear, तो बर्ड्स जो है वो कैसे सुनते हैं, तो birds have tiny holes on both sides of their head which are covered with feathers. These holes help the birds to hear. तो क्या होता है, बर्ड्स के जो है दोनों साइड में, हेड के दोनों साइड, दोनों साइड में होता है टीनी होल्स, जिससे कि वो सुनते हैं, ठीक है। लेकिन वो क्या होता है, वो दिखाई नहीं पड़ता है, वो फेदर से कवर्ड होता है बिल्कुल ही, ठीक है। इसके बाद है animals not having ears can still hear, how, ठीक है। तो इसमें देखिए जो एनिमल्स होते हैं वो हैविंग, जो ईयर होता है उसके वो किस तरह से सुनते हैं, तो they pick up sounds waves through the air, the skill, the skull vibrates when a sound wave hits it, ठीक है। तो वो कैसे सुनते हैं, जो वाइब्रेशन होता है, अ, हवा के द्वारा, जो कोई वाइब्रेशन होता है इससे सुनाई पड़ता है उन्हें, ठीक है।
उसके बाद देखिए long answer type question. Long answer type question है, explain the similarities and differences between a bird and cow, um, regarding their bodies, how do they give birth to their babies. अब इसमें आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, डिफरेंस बताना है बर्ड्स एंड काउ के बीच में, ठीक है, उनके बॉडीज़ के बीच में, और वो कैसे अपने बच्चे को जन्म देते हैं, ठीक है। तो birth, uh, sorry, bird contain fur on their whole body while cow does not have hair. तो देखिए बर्ड्स का क्या होता है, उनके बॉडी में क्या होते हैं, पूरे बॉडी में ही जो होते हैं फर होते हैं, ठीक है। और, अ, काउ का क्या होता है, हेयर होता है। Bird lay eggs while cow give birth to babies. और ब-, अ, बर्ड क्या करते हैं, वो अंडे देते हैं, और लेकिन जो काउ होती है वो अपने बेबी को जन्म देते हैं। तो इस तरह से इसे लिखना है। उसके बाद है थिंक, फाइंड एंड राइट, सोचना है, फाइंड करना है और लिखना है। The names of some animals are given in jumbled form in the table given below. Complete the table. अब क्या है, यहाँ पे आपको जो है ना जम्बल्ड है यहाँ पे नीचे टेबल में, और उसे आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, आपको ठीक से लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पे jumbled name, name of animal, ठीक है, और has hair on skin, does not have hair on skin, lay eggs, give birth to young, और ईयर्स विजिबल नॉट विजिबल। अब इसमें देखिए ये जैसे कि है जम्बल्ड, तो ये क्या हो जाएगा, एच एस एफ आई, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फिश, ठीक है, फिश लिखेंगे, इसे अच्छे से लिखेंगे आप, ठीक है। अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि has hair on skin, does not have hair on skin, ठीक है। तो ये सारे आपको, और ये क्या ले एग्स या गिव बर्थ टू यंग, ये अंडे देते हैं या अपने बेबी को जन्म देते हैं। Ears visible not visible, ear जो होते हैं इसके, अ, दिखते हैं या नहीं दिखते हैं, ठीक है। और ये देखिए ये क्या है, ये है आपका एलिफेंट, ठीक है। अब एलिफेंट के क्या हैं ये लिखना है, has hair on skin, skin पे हेयर होते हैं नहीं होते हैं, अंडे देते हैं या बच्चे को जन्म देते हैं, ठीक है। तो ये सारा आपको खुद लिखना है। डक, ये क्या हो जाएगा, डक, ठीक है। तो ये सारा आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके कि ये सारा क्या है, ठीक है। तो ये जम्बल्ड को आप सॉल्व कीजिए, ये मैंने आपको तीन बता दिया है, ये क्या है, ये क्या है, ये ये सारा जम्बल्ड को आप सॉल्व कीजिए और इसके बारे में भी आप मुझे ज़रूर बताइए कि इसके जो है हेयर होते हैं स्किन पे या नहीं होते हैं, ये अंडे देते हैं या अपने बेबी को जन्म देते हैं, इसके ईयर्स विजिबल होते हैं या नॉट विजिबल होते हैं, ठीक है। तो ये सारा काम आप खुद कीजिएगा, थोड़ा आप भी अपने से बनाइए, ठीक है, इसे आपको बहुत ही अच्छा लगेगा बनाने में। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.